हलो यूटूब दिस इस सोभा मगरवाल and you're watching cyberbaba ट्यार जैसा कि आप सभी को पहले से ही पता है 16 जन्वरी 2018 को यूटूब ने अपनी new policy release कर दी है अब आपके चैनल का monetization depend करेगा आपके watch time पर यहाँ पर जो limit रखी गई है वह है 4000 गंटे अगर आपके चैनल पर 4000 गंटे का watch time होगा तब ही आपके चैनल monetize होगा तो यह अपनी बाकी वीडियो की तरह है इस वीडियो में मेरे चैनल के experience के साब से बाग करेंगे तो चलते हैं हम अपने चैनल पर और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे चैनल की एक report है तो यहाँ पर मैंने 7 days select किया है लास्ट 7 days अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेरे चैनल का watch time है वह दो लाग सेंटी से जार की something है मतलब यह वास्टाइम मेरा last 7 days का है अब अगर इस वास्टाइम को हम hours या फिर गंटे को convert करें तो यहाँ होता है वही 4000 गंटे के something मतलब 7 दिन में मुझे 4000 गंटे का watch time मिलता है तो बढ़ते हैं हम आप अपने topic की तरफ कि आप कैसे 4000 गंटे का watch time gain करेंगे तो यहाँ बहुत ही आसान रास्ता है और definitely आप 4000 गंटे का यह milestone cross करेंगे अब आपको करना क्या है सबसे पहले आपको अपने channel को check करना है आपने उसमें किस तरह का content create किया है सबसे पहले आपको यह check करना है और यही आपका सबसे important point है क्योंकि tips and tricks या फिर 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 वीडियो पर watch time नहीं आता है अगर आपको लगता है कि आप computer tricks या फिर mobile tricks या फिर sort कुछ इस तरह से videos create करते हैं तो ऐसी videos पर watch time नहीं आता आपको अपनी videos में information देनी है अगर आपकी videos में information होगी तो definitely आपकी videos को user watch करेगा user आपकी videos को watch करेगा that means आपका watch time increase होगा जैसे कि अगर हम कुछ powerful watch time वाली categories की बात करें तो यहाँ पर हमारी जो सबसे first category है वो है facts अब facts वाली category इसलिए higher rank पर है क्योंकि facts के बारे में सभी users को जाना है आप चाहे वह किसी भी age group के हो इस तरह से हमारी second category है unboxing क्योंकि unboxing की video में एक suspense बना होता है user को इंतजार होता है कि आखिर में इस box में है क्या यह कैसे काम करता है क्या इसके फायदे क्या नफसान कैसे हम इसे use कर सकते है तो इस तरह की videos में आपको watch time ज़्यादा मिलता है ति इसी तरह से अगर हम series की बात करें जैसे की languages, editing series, photoshop क्योंकि user की भी इक्षा होती है इसके बाद हमारे जो next और सबसे ज़्यादा important category है वह है gadgets सब भी user and gadgets के बारे में जानना चालते हैं अब आपने भी YouTube पर बहुत सारी videos देखियोंगी कि top 5 gadgets, top 10 gadgets, top 5 gadgets जो आप Amazon से खरीच सकते हैं top 5 gadgets जो आप फिलिप कार्ट से खरीच सकते हैं तो इस तरह से आपको बहुत सारी videos मिलेंगी और actual मैं एक video watch time गेंग करती हैं क्योंकि user इन videos को last तक दिखता है तो सबसे पहले आपको अपने चैनल को check करना है आपको अपनी category देखनी है कि अभी तक आपने किस category पर video बनाए किस topic पर video बनाए अगर आप tips, internet related videos बनाते हैं या फिर कोई भी sort videos बनाते हैं तो अभी कुछ दिन के लिए आप इन videos को stop करें और information वाली videos बनाए मैं आप से बिल्कुल भी नहीं वह लहाँ कि आपको 30 दिन में 30 video बनानी है आप 15 video बनाए अगर आप 15 videos भी नहीं बना सकते तो आप 7 video बनाए 7 video भी नहीं बना सकते तो आप 4 video बनाए लेकिन जो 4 video होंगी वो बिल्कुल quality content होगा मतलब अगर user आपके उन videos को देखता है तो वह उन्हें छोड़ करना जाए अब आपको पता है कि problem कहां होती है क्यों आपकी videos ranking में नहीं आती क्योंकि जब भी आप YouTube और videos को upload करते है तो YouTube का algorithm ही ऐसा है कि आपकी video searches में आती है YouTube आपको पॉंका देता है आपकी video searches में आती है बट अब आपके जो users हैं आपके जो subscriber हैं वो इस video को देखते हैं अगर users को लगता है कि उस video में information नहीं है या फिर इस video में आपने जो बताया है वो है हम एक मिनट या डेल मिनट में समझ चुके हैं तो आपकी videos को watch time खतम होता जाता है मतलब आपकी video selected बनी हैईगी मतलब आपकी video rank नहीं करेगी मतलब आपकी videos दीरे दीरे नीचे दाती जाएगी तो अब फोकस करें आप अपने content पर quality content पर आप 30 video ना बनाएं आप सिर्फ चार videos बनाएं लेकिन information बिल्कुल refine होनी चाहिए अब बहुत सारे इंट्यूवर्स करते क्या हैं कि users को पहले ही irritate करते हैं बट रुवात के जो 8 से 10 या 15 सेकेंड होते हैं कोसिस करें कि इस टाइम में user आपकी videos को छोड़ कर ना जाए इसके लाबह मैं आपकी एक problem और दूर कर दूँ कि अगर आपको लगता है कि आपके चैनल पर 4000 गंटे का वाश टाइम हो गया तो आपको फिर 1000 स्क्राइबर कैसे मिलेंगे तयार यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है मेरी 7 दिन की report तो यहाँ पर मुझे जो 7 दिन में स्क्राइबर मिले हैं वह है 2771 तयार यह मैं आपको guarantee देता हूँ कि अगर आपके चैनल पर 4000 गंटे का वाश टाइम होता है तो आपको 1000 से ज़्यादा स्क्राइबर मिलेंगे इसके बाद हमारा जो next point है यह भी यह बहुती ज़्यादा important point है तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको अभी कुछ टाइम के लिए अपनी sharing totally बंद करनी है जो आप Facebook पर या WhatsApp पर अपनी वीडियो को share करते थे तो इसको आपको बिल्कुल बंद करना होगा अप क्यों करना होगा क्योंकि जब आप Facebook या WhatsApp पर अपनी वीडियो को share करते हैं तो वहाँ पर आपको views तो मिलते हैं बड़ आपको watch time नहीं मिलता अगर आप details में जानना चाहते हैं कि आखरो में sharing कैसे काम करती है तो मैंने इस पर especially एक वीडियो भी बनाया है और link मैंने आपको description में दी हुई है इसके बाद हमारा जो next और सबसे ज़्यादा important point है वह है YouTube analytics तो यार आपको समझना है अपने YouTube analytics को यूजर्स आपसे क्या चाहते हैं किस तरह की वीडियोस चाहते हैं उनका age group क्या है जब आप किसी वीडियोस को डालते हैं तो उस पर उनका reaction क्या होता है तो यार यह सब आपको track करना होता है और यह सब जानकारी आपको मिलती है analytics पर तो यार जितना भी हो सके आप अपने analytics को जरूर check करें और उससे समझें अब इसके बाद हम बात करते हैं कुछ negative point की कि आपने अपने चैनल पर content भी create किया अपने अच्छी videos भी बनाई बट फिर भी आपको views नहीं मिले तो यार इस condition में आपको select करूँगा कि आप Google AdWords को use करें अब यहाँ पर मैं अपने सभी YouTubers या फिन YouTubers सभी लोगों को select नहीं कर रहा हूं बट कुछ YouTubers जिनको actual में लगता है कि हमारे चैनल पर content भी अच्छा है तब भी हमको views नहीं मिल रहे तो आप एक boost के लिए Google AdWords को use कर सकते हैं इसके राब आपको उछ YouTubers के अभी doubt भी है जैसा कि मुझे WhatsApp ये mail पर बहुत सारे messages मिले जिसमें मुझे users पूँछ रहे हैं कि 20 February के बाद हमारे चैनल monetize नहीं होगा क्या तो यार 20 February की जो date है वह सभी उन YouTubers के लिए है जिनके चैनल पर already monetization enabled है बट उनके चैनल पर अभी 4000 गंटे का watch time नहीं है तो उन सभी को एक date दी गई है कि 20 February तक आपको अपने चैनल पर 4000 गंटे का watch time परना है और कम से कम 1000 subscriber करने है इसके अलाबा भी आर मैंने YouTube से लेटेड बहुत सारी वीडियो को create किया है जो कि मैं आपको recommend करूँगा कि आप एक बार वीडियो को जरूर देखें इसमें हमारी जो सबसे फस्ट वीडियो है वह है How to get more views हमारी जो second वीडियो है वह है How to get more subscribers इसके बाद हमारी जो next वीडियो है वह है How to rank YouTube videos इसके बाद हमारी जो next वीडियो है वह है 5 ways to grow your old videos इसके बाद हमारी जो next वीडियो है वह है YouTube Search Engine Optimizer तो यह respect करता हूँ मैं आपके time की बर जब भी आप free हूँ तो request करूँगा मैं आपसे कि आप इन सबी videos को भी जरूर देखें क्योंकि यहां पर भी आपको YouTube channel से related बहुत सारी information मिलेगी उम्मीद करता हूँ आपको हमारी यह video अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे जरूर लाइक करें एक नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए हैं स्ट्रेक साइबर वाबा